की बहुत बड़ी ख़बर अपने दर्शकों को बताएं नियूज 18 पोल हब के आंकड़े सामने आ गए हैं और उन्हीं आंकड़ों का हम जिक्र कर रहे हैं एंडिये को 355 सीटे मिलती में नजरार ये 370 में से 355 और कॉंग्रिस को 62 से 72 सीट अनुमानिक नजर आ रहें इंडिया लाइंस को 125 से 140 और नियूज 18 पोल हब की ये बहुत बड़े आकड़े हैं जिसका इंतजार आप कर रहे थे बिल्कुल तो इंतजार खत्म हुआ ओवरॉल आकड़ा आपको बता रहे हैं इंडिया अलाइंस को मिल सकती है यानि की 370 का आकड़ा पहुँच सकता है यानि की जो एंडिया लाइंस है वो 370 सीटे जीत सकता है नियूज 18 का मेगा एकड़े पोल यही कह रहा है शुबी वाकई और ये आकड़े जो लगातार हम आप तक पहुँचा रहें इससे देखकर आप भी समझ सकते हैं कि भारत की जनिता का क्या मिजाथ रहा और 355 से लेकर 370 सीटे और बीजेपी की अकेले हम बात करें आला की 400 पार की गारेंटी बार बार प्रधार मंतरी ले रहे थे लेकिन एकड़े पोल में वैसा एकड़े टांकरा नजर अभी नहीं आ रहा है लेकिन 4 जून का इंतजार हम सभी को है उससे पहले ही अनुमाने तांकरे जो बहुत ही विशीश तरीके से हमने लिये हैं वो आंकरे आपको दिखा रहे हैं कॉंग्रिस को 62 से 72 सीटों का अनुमान इंडिया लाइंस को 125 से 140 सीटों का अनुमान और साथी साथ नियूज जीटीन पोल हब की ये बहुत ही बड़े आकरे जो इसक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर है 355 से 360 और बीजेपी की बात करने तो सिर्फ अकेले बीजेपी को 305 से लेकर 315 सीटों मिलने के अनुमान नज़र आ रहे हैं बिल्कुल तो इसी का इंतिजार किया जा रहा था फाइनल आकरे क्या कहते है कई सारे राज्ज में एंडिये यानि की बीजेपी यहां तक क्लीन स्वीप करती भी नज़र आ रही है और वो आकरा जो है आपके टीवी स्टीन पर हम आपको दिखा रहे हैं जिसमें हम आपको एक बार फिर से बता दें नियूज और एटीन पोल हब के मताबिक एंडिये को 305 से 370 सीटों का अनुमान जताया जा रहा है आपको यही समझ में आ रहा होगा कि प्रधान मंतरी है ट्रेक मानने वाल है जाटी जी मेरे से यह प्रस्ण है जी जी आप से यही मेरा नाम राकेश सिनहा है राकेश रंजन नहीं इस लिए मैं भी इंडिया आप से इस सवाल है कि अभी तक जो नुमामिन आकड़े हैं नीउज जेटीन मेगा अब कोल के मताबिक एम बता रहे हैं कि 370 सीटें लगभग एंडिये के खाफे में जा सकती है यानि अगर देखे तो सत्ता में वापसी हो रही है आप लोग कह रहे थे कि विदाई तै है प्रिया मोदी कि इस बार देखे मैं आज भी यह बात को कह रहा हूं कि प्रधानमंत्री जी को विदाई तै है कि 2004 का भी सर्वे हमने देखा है 2009 का भी सर्वे हमने देखा है तो आप यह समझ लें कि कि 2024 का सर्वे 2004 के सर्वे को रिपीट करेगा मतलब इंडिया सत्ता में आईगी और एंडिये सत्ता से बाहर जाई यह चुकि जो चुकि इस राज में आपने दिखाया है और हमने देखा है कि जो आपने आकरे बताया है आपके दावे और हलाकि आप लोगे पहले से दावा भी कर रहे हैं और आज भी बैठा के बाद मलिका अरजुन खडगे ने भी कहा है कि 295 से लगबाग 300 सीटे वोट जीतने वाले हैं अब कितना दम है यह तो 4 जून को पता चलेगा लेकिन इस पर हम रियाक्शन ले लेते हैं बहुत जल्दी से बार फिर से रूख कर लेते हैं प्रीम रंजन पतेल जी मैं साथ जुड़े में प्रीम रंजन जी आकरे देखकर ख जाएगा मतलब जो हवाई हवाई आत्रा कर रहे हैं और अनुमान लगा रहा है कि इतनी सीटे एंडिया गठबंधन को आ रहा है खुलने तो दीए तब पता चलेगा कि कितनी सीटे आ रही है पिछली बार भी 2019 में इसी प्रकार से यह लोग हवा में बाते कर रहे थे और भा आक्त जब एवी एम खुला और जब उससे बोट निकलने लगे इन लोगों के जो ऐसे होस गुम हो गये फिर एवी एम पर सवाल उठाने लगे उसके बाद चुनाव आयों पर सवाल उठाने लगे चार तारी को यही होगा और मैं फिर दावे के साथ मैं कराओं कि 400 का जो आ कारिंट्री ले रहे हैं जो आप एक बार फिर से दावे कर रहे हैं कि 400 पार तो होना ही है तो देखेंगे हम भी इंतजार करेंगे हमारे साथ इस वक्त सर्वोदे शर्वार हैं सीपे आईयमन मेता उनका वे रुक कर लेते सर्वोदी जी बताईए कि दावे इनकी तरह से हम जनता से हम लोगों ने संपर्क किया उसका रिजल्ट ये है कि अधिकांस राजियों में बीजेपी लूज करने जा रहे हैं अधिकांस राजियों में उसकी सीट जितनी थी पिछले चुनाओं में उतनी नहीं हासिल होने जा रहे हैं कुछ एक राजियों में वो अपनी इ में एक दो जगह नहीं जगह उसको कुछ फाइदा हो सकता है लेकिन ओवर ओल बीजेपी का जो अभी दिखाई पड़ रहा है उतना तो किसी भी हालत में नहीं पहुंचा है तो वापसी कर रहे हैं और उसकी सकार बनानी कफिन हैं आप मैं मानता कैसे हूँ अब मैं आकड़ा तो कोई यह रिजर्ट तो है नहीं यह तो एक अनुमान कर सकते हैं और अनुमान से आप इस्ते फाक रख रख लें मतलब आपको लगता है कैसा हो सकता है जो पूरे देश में जना संतोष की लहर चल रही है वो यह बताता है कि नरेन्द में घटी भी दिख रही है 49 सीटे 2019 में थी लेकिन इस बार का अनुमान है वो 32 सीटें लगभग बता रहा है कि एंडिये लाइन्स के पास जा सकता है तो कुछ सीटों का नुकसान यह अनुमान को किस तरीके से देख रहे हैं आप देखे यह ऐसा कहके कि मोदी जी नहीं आ रहे हैं यह जनादेश का अपमान है और विपक्च के लोग इस मामले में महारत हासिल की हुए हम विगत कुछ दिनों से यह बात कहते आ रहे हैं कि भाईया तिसरी बार ही मोदी जी आ रहे हैं और 400 पार जाएंगे हम लोग जिसका जो है आपके माधियम से जनता ने कर दिया है जोक एक शायर है कहते हैं कि बजाक कहे आलम तो बजा समझो जुबाने खल को ना काराए खुदा समझो जनता जनार्द होती ही अपना जनादेश सुना चुकी है उसके बात से हाला कि एकजिट पॉल है लेकिन बड़े सेलेक्ट तो थोड़ा सा मार्केटिंग रिसर्च का मेरा बैक्ग्राउंड एक सैंप्लिंग एरर होता है जो कि पांच प्रतिशत एक से पांच प्रतिशत हो लेके चलते हैं तो आपने मुझे बोल लेने दिए सर मैंने आपके समय नहीं बोला था सर जिसके पास कोई जनाधार नहीं ह तो हमारी पार्टी जो हम बात कर रहे हैं तो हम तो यह मान रहे हैं कि 370 अब जो दिखा रही है इसमें पांच प्रतिशत की बढ़ोतरी और होने वाली है तो 400 का कड़ा बिल्कुल पार जयाएगा और यह तीसरा जो टर्म है यह बड़ा महत्वपूर्ण है देश के लिए सम समाज के लिए खास करके सनातनियों के लिए कि अब तक तो 10 साल में हमने तो जो भी यह लोग रफूगिरी का हम लोग काम कर रहे थे जो कॉंग्रेस ने या बाकि जो घटक दलो ने मिलके 54 साल में बरबाद किया देश को लेकिन तीसरा जो पाली होगी उस पे हम लोग सही मे विकास करेंगे और विकास की क्या रफ्तार होगी वो देश देखेगा और विश्व देखेगा